हेलो एवरीवन, मैं हूं आराधना फ्रॉम LearnoHub, एक free learning platform जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, Science, SST और वो भी बिल्कुल फ्री एट LearnoHub.com पर। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए, find the square of the following numbers. अब पहला है हमारा 32, ठीक है। अब 32 का स्क्वायर क्या हो गया, 32 का स्क्वायर हो गया हमारा 32 इंटू 32, राइट। इसको भी मल्टीप्लाई करके हम वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं, लेकिन हम इसे और इजी बना सकते हैं जो हमें ऑलरेडी Squares मालूम है उनकी हेल्प से। कैसे बना सकते हैं, आपने ये दो आइडेंटिटी पढ़ी है ना, देखिए इसको हम पहले तो मैं बताती हूँ कि हम 32 को कैसे लिख सकते हैं। 32 को हम लिख सकते हैं 30 प्लस 2, राइट। अब 32 का स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारा, 30 प्लस 2 का स्क्वायर, राइट, का होल स्क्वायर, राइट, क्योंकि यही तो है हमारा 32 नंबर। आप देखिए, आप इसको अगर ध्यान से देखें और इसको मान लें ए और इसको मान लें बी, तो ये हो जाएगा हमारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जो कि आपने पढ़ रखा है। क्या होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, आपने लिख लिया होगा, मुझे पूरा उम्मीद है। ये होता है हमारा A square plus B square plus two A B, right. ये कैसे आता है, A plus B into A plus B को जब हम सॉल्व करते हैं, ये क्या हो गया, A plus B into A plus B हो गया, तो हमारा आता है यही वैल्यू, ठीक है। अब इस आइडेंटिटी को हम यहाँ पे यूज कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमारा ए है ये, तो ए का स्क्वायर यानी हो गया हमारा 30 का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि हमारा हो गया 2 का स्क्वायर प्लस हमारा टू ए बी, ए कितना है 30 और बी कितना है 2। तो देखिए क्या आ गया यहाँ पे, थ्री थ्री ज़ा नाइन और टू जीरो, ठीक है। थर्टी इंटू थर्टी क्या हो गया 900, थ्री का स्क्वायर पता था और उसमें हमने दो जीरो ऐड कर दिए। अब देखिए प्लस फोर और ये हो गया हमारा थर्टी टू ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी टू ज़ा वन ट्वेंटी, राइट। अब हम इनको फटाफट जब ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 1024। तो इसका आंसर हो गया 1024। यानी जब आप इन दोनों को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आंसर आएगा। तो I hope आपको फर्स्ट पार्ट क्लियर हुआ होगा। अब हम चलते हैं अपने सेकंड पार्ट पर। मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व नहीं करूंगी, मैं कुछ बताऊंगी, कुछ आप करेंगे प्रैक्टिस। तो बच्चों हमने कर लिया अपना फर्स्ट पार्ट, अब मैं करने जा रही हूँ थर्ड पार्ट। सेकंड पार्ट आपको दे रही हूँ प्रैक्टिस के लिए। आप देखिए सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट में हमारे क्या है 86। अब 86 को आप दो तरीके से लिख सकते हो। एक तो आप लिख सकते हो 80 प्लस 6, राइट। दूसरा आप लिख सकते हो 90 माइनस 4, राइट, वो भी तो 86 ही है। तो दोनों तरीके से ही करेक्ट है, ठीक है। चाहे आप ये वाला कॉम्बिनेशन ले लो, चाहे आप 80 प्लस 6 वाला ले लो। आप देखिए 90 माइनस 4 यानी 86 का स्क्वायर हमें फाइंड करना है, तो ये हो गया हमारा 90 माइनस 4 का होल स्क्वायर, राइट। अब देखिए फटाफट हम इसको ए मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं बी। अब आपने ये आइडेंटिटी पढ़ रखी होगी, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा, ए स्क्वायर सेम ही होता है, बस क्या अंतर आ जाता है, यहाँ माइनस टू ए बी हो जाता है और हमारे ए प्लस बी के होल स्क्वायर में होता है प्लस टू ए बी। इतना डिफरेंस है जो आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखिए इसमें हम यहाँ पे ये ए मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं, तो ये हो गया हमारा 90 का स्क्वायर, ये हो गया हमारा 90 का स्क्वायर, ये हो गया हमारा प्लस फोर का स्क्वायर, है ना, और यहाँ हमारा आ गया माइनस टू ए बी, यानी two into ninety into four, ठीक है। आप देखिए ये हो गया हमारा एटी वन हंड्रेड प्लस हमारा हो गया फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, क्योंकि नाइन नाइन ज़ा होता है एटी वन और नाइनटी इंटू नाइनटी तो टू जीरोस ऐड हो गए, बहुत ही आसान है। ये फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हो गया और यहाँ पर आ गया हमारा ये सेवन ट्वेंटी। अब क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा हमारा, इसको फटाफट इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा eight one one six minus seven twenty. आप सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या वैल्यू आ जाएगी हमारी, हमारी वैल्यू आ जाएगी, हमारी वैल्यू आ गई सेवन थ्री नाइन सिक्स। यानी कि जब आप इसको 86 इंटू एटी सिक्स करेंगे तो भी आपका आएगा सेवन थ्री नाइन सिक्स। तो इस आइडेंटिटी ने हमारी कैलकुलेशन को कर दिया इजी और हमें मिल गया अपना आंसर। तो चलिए अब करते हैं अपना नेक्स्ट पार्ट। चलो बच्चों, अब मैंने आपको फोर्थ दे दिया प्रैक्टिस के लिए, हम करेंगे फिफ्थ वन। तो चलिए फिफ्थ वन करते हैं। फिफ्थ वन है हमारा सेवेंटी वन। अब इसका स्क्वायर फाइंड करना है तो सेवेंटी वन का स्क्वायर को हम लिख सकते हैं ना सेवेंटी प्लस वन का होल स्क्वायर, है ना। कितना आसान हो गया। आप फटाफट इसमें लगा देंगे हम अपनी A square, A plus B का होल स्क्वायर। तो देखिए क्या हो जाएगा ये seventy square plus one square plus two into seventy into one, right. A square plus B square plus two A B. अब देखिए सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, ऐड नहीं करना है, मल्टीप्लाई करना है, और यहाँ बढ़ गए हमारे दो जीरो। अब आ गया यहाँ पे वन और ये हो गया हमारा सेवन टू ज़ा फोर्टीन और फोर्टीन में जुड़ गया वन जीरो, क्योंकि वन फोर्टी वन ज़ा वन फोर्टी हो गया। अब फटाफट इसको ऐड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा हमारा four thousand nine hundred plus one forty plus one, right. अब फटाफट ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये ये आ जाएगा हमारा वन और ये हो गया हमारा फाइव थाउजेंड फोर्टी वन। तो इसका आंसर आ गया हमारा फाइव थाउजेंड फोर्टी वन। यानी कि जब आप सेवेंटी वन को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आंसर आएगा आपका five thousand forty one. I hope आपको ये पार्ट भी अच्छे से क्लियर हुआ होगा और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मैंने कौन कौन से क्वेश्चन छोड़ दिए हैं? सेकेंड, फोर्थ एंड सिक्स्थ, यानी कि ये करेंगे आप प्रैक्टिस। चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू है हमारा write a Pythagorean triplet whose one member is six, यानी वन साइड इज गिवन। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले तो पाइथागोरियन, अ, ट्रिपलेट होते क्या हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। देखिए ये अगर मैंने एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ किया, ठीक है, इसमें जो ये होती है ये होती है हमारी हाइपोटेन्यूज, ठीक है, ये होता है हमारा बेस और ये होता है हमारा परपेंडिकुलर, या हम इसको कभी-कभी कह देते हैं हाइट ऑल्सो। ठीक है, मतलब देखिए क्योंकि हाइपोटेन्यूज में हमने ऑलरेडी एच यूज कर रखा है तो इसको हम बोलते हैं परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर कुछ नहीं होता, हाइट ही होता है। ठीक है, अब देखिए इसमें होता है हमारा कि जो हाइपोटेन्यूज स्क्वायर होता है वो हमेशा बराबर आता है हमारा perpendicular square plus base square या base square plus perpendicular square. अब हम जब पाइथागोरियन ट्रिपलेट की स्क्वायर के टर्म में बात करते हैं तो ये आपने जब चैप्टर पढ़ा होगा तो पढ़ा होगा कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट जो होते हैं वो होते हैं हमारे, ठीक है, वो होते हैं हमारे two M and M square minus one and M square plus one. अब देखिए इसमें से हमारी कोई एक साइड दी हुई है, अब आप इसमें से कोई भी एक लिख सकते हो, पर क्या इन दोनों की फॉर्म में लेना वर्थ है? नहीं है, क्योंकि हमारा एम स्क्वायर जो है वो आना चाहिए एक परफेक्ट स्क्वायर रूट, जब हमें इसका एम फाइंड करना है। ठीक है, तो हम इन दोनों को नहीं लेंगे, लेकिन टू एम के टर्म्स में अगर हम लेंगे तो हमें बहुत ईजिली अपना एक प्रॉपर वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसके टर्म में हम बात करें तो ये हो जाती है टू एम, ऑब्वियसली सबसे बड़ी साइड होगी हमारी हाइपोटेन्यूज जो कि हो जाएगी एम स्क्वायर प्लस वन। वो मैंने कैसे डिसाइड किया कि एम स्क्वायर में भी कुछ ऐड हो रहा है, यानी कि वो और बड़ी वैल्यू होगी। Two M obviously M square plus one से छोटा ही होगा, और हमारा जो परपेंडिकुलर है वो हमने मान लिया एम स्क्वायर माइनस वन, यानी इन दोनों का स्क्वायर, यानी कि हम क्या लिख सकते हैं एम स्क्वायर प्लस वन का whole square should be equal to M square minus one का whole square, right, plus two M का होल स्क्वायर, ये होना चाहिए। ठीक है, अब देख लेते हैं। सबसे पहले हमने ले लिया टू एम, यानी कि वन साइड जो हमें दी गई है वो हमने मान ली two M equals to, first part solve कर रहे हैं तो two M equals to six, right. अब एम क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा हमारा बाई टू, तो वो आ गया थ्री, यानी ये यहाँ पे चला गया डिवीजन में। ठीक है, अब हमें एम पता चल गया, अब हम अपना रेस्ट टू साइड्स को फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएंगी वो एम स्क्वायर माइनस वन क्या हो जाएगी, एम स्क्वायर माइनस वन हो जाएगी हमारी, एम की वैल्यू आ गई हमारी थ्री, तो थ्री स्क्वायर माइनस वन यानी कि nine minus one eight, right. Similarly अब हम फाइंड कर लेंगे अपना एम स्क्वायर प्लस वन, तो एम स्क्वायर प्लस वन क्या हो जाएगा हमारा, थ्री का स्क्वायर प्लस वन यानी कि नाइन प्लस वन जो कि हो गई टेन। अब देखिए ये हमारी सबसे लॉन्गेस्ट साइड है। अब इन दोनों का सम जो है वो आना, इन दोनों के स्क्वायर का सम जो है वो होना चाहिए इसके स्क्वायर के बराबर। तो चलिए देख लेते हैं करके, यानी कि हाइपोटेन्यूज हो गई लॉन्गेस्ट साइड होती है तो वो हो गई हमारी टेन। तो टेन का स्क्वायर आ रहा है इक्वल टू हमारे, अ, एट के स्क्वायर एंड सिक्स के स्क्वायर से। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं, equals to sixty four plus thirty six. तो देखिए क्या आ गया, ये भी आ गया हमारा हंड्रेड। हम इसका आंसर लिख सकते हैं फर्स्ट पार्ट का, therefore eight and ten are Pythagorean triplets, required Pythagorean triplets. ठीक है, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। अब मैं करती हूँ अपना थर्ड पार्ट। मैं आपको दे रही हूँ सेकंड एंड फोर्थ प्रैक्टिस करना। अब करते हैं अपना थर्ड पार्ट। तो थर्ड पार्ट में क्या है हमारे, थर्ड पार्ट में हमारे सिक्सटीन। आप देखिए अगर हम इसमें हमारे क्या होते हैं Pythagorean triplets in terms of square वाला टर्म, तो ये हो जाएंगे हमारे Pythagorean triplets are two M, M square minus one and M square plus one. ठीक है, अब देखिए अगर हम इसमें एम स्क्वायर माइनस वन लेंगे तो क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर हो जाएगा हमारा माइनस वन जो है इस साइड आएगा वो हो जाएगा प्लस, यानी कि ये हो जाएगा सेवनटीन। तो सेवनटीन तो हमें पक्का कोई परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं मिलेगा। ऐसे ही अगर हम एम स्क्वायर प्लस वन लेंगे तो इसमें से माइनस वन हो जाएगा, जब वो प्लस वन उस साइड जाएगा तो ये M square equals to fifteen आ जाएगा, जो भी हमें एक परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं देगा। तो हम क्या ले लेंगे, अपना टू एम ले लेंगे, जिससे हमें मिल जाएगा एक परफेक्ट वैल्यू। तो हम मान लेंगे सबसे पहले टू एम इक्वल्स टू सिक्सटीन। अब एम क्या हो जाएगा हमारा सिक्सटीन डिवाइडेड बाई टू, जो कि हो गया हमारा एट। ठीक है, अब हम फाइंड कर लेंगे रिमेनिंग टू साइड्स, यानी एम स्क्वायर माइनस वन। ठीक है, तो वो हो जाएगी हमारी एट स्क्वायर माइनस वन, जो कि सिक्सटी फोर माइनस वन, ये आ गई हमारी सिक्सटी थ्री, यानी एम स्क्वायर माइनस वन हमारा आ गया सिक्सटी थ्री। अब देख लेते हैं हम अपना एम स्क्वायर प्लस वन, तो एम स्क्वायर प्लस वन क्या आएगा, एम स्क्वायर प्लस वन हमारा आएगा, एम स्क्वायर हो जाएगा एट स्क्वायर प्लस वन, यानी कि सिक्सटी फोर प्लस वन, यानी कि सिक्सटी फाइव। तो हमारे रिक्वायर्ड पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स क्या हो गए, हमारे रिक्वायर्ड पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स हो गए टू एम कितना था? Sixteen, m square minus one sixty three and sixty five, right. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इन दोनों का स्क्वायर जब आप ऐड करें तो वो आना चाहिए इसके स्क्वायर के इक्वल, ठीक है। तो हमारे रिक्वायर्ड पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स आ गए 16, 63 एंड 65। अब आप इसका स्क्वायर करके देख लीजिएगा और इन दोनों का स्क्वायर करके देख लीजिएगा, डेफिनेटली जब आप इन दोनों को ऐड करेंगे वो आएगा इसके इक्वल, ठीक है। तभी होंगे ये हमारे पाइथागोरियन ट्रिपलेट। अगर इक्वल नहीं आ रहा है तो ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स नहीं है। आई होप आपको ये दोनों पार्ट अच्छे से समझ में आए होंगे। जो मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए दिया है सेकेंड एंड फोर्थ पार्ट, उसको प्रैक्टिस जरूर करिएगा। और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर वन। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है? What could be possible ones digit of the square root of each of the following numbers? अब देखिए यहाँ पे हमसे पूछा गया कि स्क्वायर रूट की जो इनकी, अ, वंस प्लेस डिजिट होगी वो क्या होगी स्क्वायर रूट की, यानी कि ये है already square of some value. आप देखिए हमने जब पढ़ रहे थे हम प्रीवियस एक्सरसाइज को यानी 6.1 को, तो मैंने आपको बताया था एक चीज़ कि जो नंबर्स में एंड में अगर वंस प्लेस पर वन है तो डेफिनेटली जब आप इसका स्क्वायर करते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, या तो वन का स्क्वायर आएगा जो कि वन ही रहेगा, और दूसरा ऐसा कौन सा स्क्वायर है जो हमें देता है, अ, वन की वैल्यू नाइन का स्क्वायर यानी 81, इसमें हम ले लेते हैं वंस प्लेस की डिजिट। तो जब हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो डेफिनेटली इसकी वंस डिजिट पर क्या होगा, इधर वन होगा और नाइन होगा। तो फ-, फर्स्ट के हम आंसर को लिखेंगे, फर्स्ट का आंसर हो जाएगा हमारा द पॉसिबल डिजिट्स, और हम लिख देंगे स्क्वायर रूट ऑफ 9801। क्या सिंबल होता है हमारा, ये सिंबल होता है स्क्वायर रूट का, ठीक है। और अगर चाहें तो यहाँ पे हम लिख देते हैं टू, ठीक है। तो लिख देंगे स्क्वायर रूट ऑफ 9801, the possible ones digit, the possible ones digit could be 1 और 9, क्योंकि जो Squares हैं वो यही वाले देते हैं हमें 1 1 एट द वंस प्लेस। तो जब हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो या तो 1 आएगा या 9 आएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इसका फर्स्ट पार्ट। अब सिमिलरली करते हैं अपना सेकंड पार्ट। आप देखिए सेकंड पार्ट में हमारे क्या है, 99,856, ठीक है, 856।
अब देखिए इसके हमारे वंस प्लेस पे क्या है, 6 है। अब हमें 6 किसके परफेक्ट स्क्वायर से मिलता है, या तो हम 4 का स्क्वायर करें तो हमें 16 मिलता है, राइट, या हम 6 का स्क्वायर करें तो हमें 16 मिलता है। बाकी तो हमें कोई ऐसा नंबर नहीं, और इनकी वन प्लेस वैल्यू ले लेते हैं जब हम इसका स्क्वायर कर रहे होते हैं, ठीक है। अब यानी कि जब हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो डेफिनेटली जो हमारे वंस प्लेस की डिजिट होगी वो इधर होगी 4 और 6। तो हम लिख देंगे ones place digit could be और वंस डिजिट 4 और 6, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट का एक्सप्लेनेशन। हम करते हैं इसका थर्ड पार्ट। चलो बच्चों करते हैं अपना थर्ड पार्ट। तो थर्ड पार्ट हमारा क्या है, 998001, ठीक है, यानी कि ये है हमारा nine lakhs ninety eight thousand one, ठीक है। अब देखिए इसके हमारे वंस प्लेस पे क्या है, 1। ये किससे आता है हमारे, या तो 1 के स्क्वायर से या 9 के स्क्वायर से, ठीक है, यानी 81। तभी तो हम ले लेते हैं वंस प्लेस की डिजिट को 1 1। ये हमने प्रीवियस एक्सरसाइज में पढ़ा ही था। तो स्क्वायर रूट जब हम फाइंड करेंगे अपने 998001, तो यहाँ तो इसके वंस डिजिट होगी 1 या होगी 9, ठीक है। तो ones digit could be 1 और 9। तो ठीक है, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब करते हैं अपना फोर्थ पार्ट। चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपना फोर्थ पार्ट। देखिए कितना बड़ा नंबर है ये, लेकिन हमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें देखनी है सिर्फ अपनी वंस प्लेस डिजिट, ठीक है। देखिए ये हमारा बहुत ही बड़ा नंबर है, 65 करोड़ 76 लाख 66,025। अब देखिए इसके हमारे वंस प्लेस पे क्या है, 5, और 5 का हमें किससे मिलता है, जब हम 5 का स्क्वायर करते हैं तभी तो हमारा 25 आता है, यानी कि केवल जब हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो इसके वंस प्लेस पर क्या होगा, 5 ही होना चाहिए, ठीक है। तो हम लिख देते हैं स्क्वायर रूट ऑफ 65 करोड़ 76 लाख 66,025 का जो वंस डिजिट होगा, वंस डिजिट कुड बी, ठीक है। तो यानी जो स्क्वायर से हमें जो वैल्यू मिल रही है वही उसके स्क्वायर रूट में आ जाएगी, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारे पार्ट अच्छे से क्लियर हुए होंगे। आप ऐसे और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो बच्चों ये तो था हमारे chapter number 6 square and square root की 6.2 एक्सरसाइज का पूरा सॉल्यूशन एंड 6.3 के क्वेश्चन नंबर 1 का सॉल्यूशन। अब हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में और फिनिश करेंगे अपनी पूरी 6.3 की एक्सरसाइज। आप ऐसे ही मुझसे जुड़े रहिए, हम फिनिश करेंगे पूरा NCERT solution. और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है बट बेस्ट है। Thank you.